नॉर्मली हमारे घरों में पुलाव बनाया जाता है। ये इजीली बन जाते हैं और इसे हम किसी भी टाइम पर बना के खा सकते हैं। तो इसके लिए रेसिपी को पूरा जरूर देखिए और पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी न भूलिए। तो चलिए देदना करते हुए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने या पर एक ग्लास चावल लिया इसको दो से तीन बार दो लिया था। और इसको 15 मिनट के लिए भिगोकर रख दिया था। एक चोथाई कप चना दाल लिया इसे दो से तीन बार दो लिया था। और एक घंटे के लिए सोख करने के लिए रख दिया था। यहां पर मैंने एक मेडियम साइज की प्याज लिया है। इसको स्लाइज में कट कर लिया है। दो हरी मिर्च लिया है। इसके बीज मैंने निकाल दिया है। और इसको लंबा-लंबा काट लिया है। यह तीखी मिर्च नहीं है। इसलिए मैंने यहां पर दो लिया है। यहां पर मैंने कुछ खड़े मसाले लिया है एक चोटाई चमाच जीरा लिया है थोड़ा सा मेथी दाना लिया है एक बड़ी लाइची दो छोटी लाइची पांच काली मिर्च और एक दाल चेनी का टुकड़ा लिया है अगर आपको पुलाव में मेथी दाना पसंद नहीं है तो आप उसे स्केप कर सकते हैं मैं पुलाव में मेथी दाना जरूर डालती हूँ यह डायेशन के लिए बहुत अच्छा होता है और मैंने यहाँ पर 5-6 काजु लिया है देखे इनको बीच में से काट लिया है मैंने आप चाहे तो टुकड़ा भी ले सकते हैं तो चलिए ब यहाँ पर मैं 1.5 बड़े चमत देशी की डाल रही हूँ आप गी की जगह रिफाइंड ओल भी उसकर सकते हैं जब गी गरम हो जाएगा तो हम इसमें खड़े मसाले डाल देंगे गी गरम हो गया है अब हम इसमें खड़े मसाले डाल देंगे इसे मीडियम फ्लेम पर जाना नहीं है हलका ब्राउन रखना है अब हम इसमें स्लाइज के हुए प्यास डाल देंगे कुछ लोग चना-दल-प्लॉव में प्यास का यूज नहीं करते हैं मगर यकीन मानिये प्यास डालने से चना-दल-प्लॉव का टेस्ट ओर बढ़ जाता है हमें इसको ब्राउन नहीं करना है इसको हलका पिंक होने तक ही भुनना है अब हम इसमें डालेंगे काजू प्याद के साथ साथ ही काजू भुन जाएंगे अगर आप काजू पसंद नहीं करते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं हरी मिर्ज को जो हमने काटके रखा था उसे डाल देंगे हरी मिर्ज जालने के बाद हमें कुछ सेकंड के लिए ही भूनना है जादा नहीं भूनना है क्योंकि हमारी प्याज भून चुकी है अब हम इसमें डालेंगे चने की दाल हमने जो चने की दाल को भिगो के रखा था उसे डाल देंगे अब इसमें स्वादानुसा नमक डालेंगे इसे कुछ सैकिन के लिए चलाते वे भूनेंगे अगर हम इस टेज पर नमक नहीं डालेंगे तो चने की दाल फीकी फीकी लगेगी इसे लगातार चलाते हुए आदे मिनट तक भूनना है अब हम इसमें भीगे हुए चावल डालेंगे चावल डालकर इसे अच्छी तरह से चलाते हुए भूनेंगे ऐसा करने से चावल खिले खिले और दानेदार बनते हैं अगर आपको तीखा पसंद है तो आप यहां पर एक चोटाई चमच लाल मिर्च पौडर डाल सकते हैं इसमें एक चोटी चमच बिर्यानी मसाला डालेंगे यह हॉममेट बिर्यानी मसाला है एक चोथाई चमच काले मिर्च पाउडर डालेंगे इसे अच्छे से मिलाएंगे ताकि मसाले इन सभी चीजों में अच्छे से मिल जाए अब हम इसमें पानी डालेंगे यहाँ पर मैंने एक ग्लास चावल लिए हैं तो मैं इसमें डेड़ ग्लास पानी डालूंगी अगर आप कड़ाई या पतीले में बना रहे हैं तो आप जितने चावर लेंगे उसका डबल पानी डालना होगा सबसे पहले मैं एक ग्लास पानी डाल रही हूँ इसमें आदा ग्लास पानी और डालूँगी इसे अच्छे से मिलाएंगे इस स्टेज पर हम नमक टेस्ट कर सकते हैं अगर नमक कम है तो हम डाल सकते हैं अब नमक कम लग रहा है तो मैं डाल लेती हूँ अब हम कुकर का ढखकर लगाएंगे और इसे एक सीटी आने तो पकाएंगे जैसे ही एक सीटी आएगी हम ग्यास का फ्लेम बंद कर देंगे एक सीटी आ गई है बस इसी स्टेज पर ग्यास का फ्लेम बंद कर देंगे और इसकी एर को अपने आप ही रिलीज होने देंगे एकदम से कुकर कड़कर नहीं खोलना है जब पूरी तरह से air release हो जाएगी तब हमें कोकर कटकन खोलेंगे ये देखिए पूरी तरह से air release हो गई है अब हम इसे खोल कर चेक कर लेते हैं मैं आपको दिखाती हूँ तो देखी फ्रेंड्स हमारे बिल्कुल खिले खिले चनादाल पुलाव बनगर तेयार है तो चली इसी बीच हम चनादाल पुलाव के साथ परोशने के लिए कच्ची केरी की चटनी बना लेते हैं ये चटनी बहुत ही जल्दी और जटबड बन कर तेयार हो जाती है कच्ची केरी की चटनी के साथ चनादाल पुलाव का टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है स्टैंड पर राखेंगे और उसे भूनेंगे हमें इसे मेडियम फ्लेम पर उलटते पलटते हुए भूनना है भूनी हुई आमी से जो हम चटनी बनाते हैं तो पहुत ही टैंप्टिंग चटनी बन करते यार होती है ये देखे क्यारी भून गई है बस इसी स्टेज पर ग्यास का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए साइड में रखेंगे क्यारी ठंडी हो गई है अब हम इसका चिलका अटा देंगे क्यारी को चीनने के बाद इसे चोटे चोटे टुकडों में काट लिया है इसका टीवी केरी को हम मिक्सी जार में डालेंगे तीन हरी मिर्च ली है इसे डाल देंगे चार लैसुन की कली डालेंगे एक छोटी साइस की प्याज को रफली चॉप कर लिया है इसे डाल देंगे इसमें स्वादानुसा नमक डालेंगे थोड़ा सा काला नमग डालेंगे एक उच्ची हरादनिया लेंगे इसे डाल देंगे मैंने हरादनिया को साफ करकर दो लिया था दो से तीन बार आप चाहे थे थोड़ी सी पोदीने की पत्ती भी डाल सकते है मेरे पास नहीं है तो मैं यहाँ पर स्केप कर रही हूँ एक मीडियम साइज का टमाटर लिया है उसे काट कर डालेंगे अब इसका डखकन लगाएंगे और इसे पीस लेंगे यह देखिए कितनी बढ़िया बनी है आप इसे एर कंटेनर में बार कर फ्रीज में तीन से चार दिन तक रख सकते हैं अब हम इसको सर्व करेंगे तो फ्रेंट्स हमारी इजी टू कूक और गुट टू इट रेसीबी बन करते ही आ रहे तो फ्रेंट्स क्या कहते हो बने है ना खिले खिले दाने दाल पुलाव चावल का एक एक दाना खिला खिला है इसे कच्ची क्यारी की चटनी के साथ परोसेंगे अब इसे हारे धनिया से गार्निश करेंगे तो लीजी फ्रेंड्स चना दाल पुलाव के साथ कच्ची केरी की चटनी बन कर तयार है I hope आपको मेरी ये रेसिपी जरूर पसंद आई होगी अगर आप कोई पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी जरूर शेयर कीजिए वीडियो को एंट तर देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद ऐसे ही नई नई और इंट्रस्टिंग रेसिपी देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहे आज के लिए बस इतना ही तब तक खुश रही है हेल्दी रही है